नमस्कार में दिव्या स्वागत है आपका अचके स्रोजगार समाचार में सरकारी नौकरी की एक्छा रखने वालों में द्वारों के लिए बरी ख़बर है आवेधन करने के अंतिम तारीक 15 दिसंबर 2023 एक्छोग में द्वार इसके आधिकारिक वेबसाइट एने बी एफाइड.org पर जाकर आवेधन कर सकते हैं आवेधन आदी से संबंधित जानकारी आप इसके आधिकारिक वेबसाइट पर भी जाकर देख सकते हैं चलिए अब जानते हैं इस पद के लिए योगिता के बारे में तो जो मिद्वार लेंडिंग ऑपरेशन के लिए आवेधन करना चाहते हैं वही निवेश और कोस के लिए किसी भी मानिता प्राप्त विस्विद्याले या संस्तान से MBA या ICWA या CA या Specialization के साथ management में पोस्ट ग्राजुइट की डिगरी या डिप्लोमा होना जरूरी है इसे जुरे अधिक जानकारी के लिए आप इसके notification को देख सकते हैं इसका link हमने अपने description box में दे रखा है आईए अब आगे इसके IU सीमा के बारे में जानते हैं इन पदों पर भरती के लिए उमिद्वार की नियुनतम IU है किस वर्ष और अधिक्तम IU 40 वर्ष होनी चाहिए उमिद्वार का जन्म 2 October वर्ष 1983 से पहले ना हुआ हो साथ ही नियुनतम IU में उमिद्वार का जन्म 1 October वर्ष 2002 के बाद ना हुआ हो हाला कि आरक्षित वर्ष को इसमें चूट के प्रावधान दिये गए हैं जो मिद्वार अपना संबंध SC या ST वर्ष से रखते हैं उन्हें 5 वर्ष के अधिक्तम चूट दिये जाएंगे वही इस वर्ष के PWBD यानि दिव्यांग अभ्यरतियों को 15 वर्ष के चूट दिये जाएंगे जो अभ्यरति अपना संबंध OBC वर्ष से रखते हैं और non-creamy layer हैं तो उन्हें 3 वर्ष के चूट दिये जाएंगे हालांकि इस वर्ग के PWBD अभ्यारतियों को 13 वर्स के छूट दिये जाएंगे जो PWBD अभ्यारति जेनरल है या EWS से आते हैं उन्हें आयू सीमा में 10 वर्सों के छूट दिये जाएंगे उमिद्वारों का जैन इंटर्व्यू के माध्यम से किया जाएगा यह इंटर्व्यू मुंबई में कंडक्ट करवाए जाएंगे चलिए अब आखरी में बात करते हैं इसके आविदन प्रक्रिया के बारे में लेकिन आविदन करने से पहले एक बार इसके नोटिफिकेशन को जरूर पर हैं इसके बाद अभ्यरति इसके आधिकारिक वेबसाइट www.nabfid.org पर जाएंगे इसके होमपेज पर आते ही नए रजिस्ट्रेशन के लिए क्लिक करेंगे फिर यहाँ पर टैब चुने इसके बाद नाम, कॉंटेक्ट और इमेल आईडी जैसे मांगे के अन्य जानकारी को भर दे फिर रजिस्ट्रेशन नंबर और पासबर जेनरेट करने के बाद यह स्क्रीन पर दिखाई देगा उसके बाद भरे गए आवेदन फॉर्म को जमा कर दे, मांगी गए सभी जरूरी दस्ता वेजों को भी अप्लोड कर दे प्रक्रिया पूरी होने के बाद इसके प्रिंट आउट को अपने पास रख ले आवेदन और नोटिफिकेशन लिंक दोनों ही हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे राके हैं आप यहां से भी डाइरेक्ट जा सकते हैं आज के लिए फिलहाल इतना ही हमारे साथ बने ना निकले आपका धन्यवाद